पंचायती राज विभाग उत्तर प्रदेश में आ गई है पंचायत सहायक के पदों पर वैकेंसियां। अगर आपने ट्वेल्थ पास किया हुआ है आप यहां पर अप्लाई कर सकते हैं। लगभग साठ हजार पोस्ट आई हुई है, कोई फीस नहीं लगनी है, सिर्फ और सिर्फ ऑफलाइन फॉर्म भरना है, आपको इसको भेज देना है। अपने ही जिले, अपने ही शहर, अपने ही गांव में आपकी जॉब लग सकती है। फॉर्म आपको फिलअप कर देना है, फीस कोई नहीं लगनी है और कुछ भी आपको यहाँ पर नहीं करना है। यहाँ पर पंचायत राज यूपी की वेबसाइट खुली हुई है। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वहां से जाकर के सारी जानकारी इस वेबसाइट पर पहुंच करके आपको मिल जाएगी। देखिए इसका पूरा NOTIFICATION खुला हुआ है। पंचायत सहायक accountant cum data entry operator में चयन किया जा रहा है। अभी सिर्फ ग्यारह हजार ही पंचायत सचिव कार्यरत हैं। अट्ठावन हजार एक सौ नवासी पदों पर फिर से वैकेंसी निकाली गई है डाटा एंट्री ऑपरेटर या पंचायत सहायक के पदों पर। ट्वेल्थ पास है आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। फॉर्म आपका यहाँ सामने दिया हुआ है। फॉर्म को भर करके आपको सारे डॉक्यूमेंट लगा करके भेज देने हैं। कहाँ भेजना है, कैसे भेजना है, फॉर्म को फिलअप किस तरीके से करना है, सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने जा रहा हूँ। तो अगर आप इस जॉब को करना चाहते हैं तो इस वीडियो को स्किप मत करिएगा, पूरा लास्ट तक देखिएगा कि फॉर्म आपको किस तरीके से भरना है और क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगाने हैं, कहाँ पर आपको इस फॉर्म को भेजना है। फॉर्म का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वहां से जा करके इस फॉर्म को आप डाउनलोड कर लेंगे। फॉर्म को डाउनलोड करने के बाद में आपको अपना यहाँ पर एक फ़ोटो चिपकाना रहेगा, अपना नाम लिखना रहेगा, मदर और फादर का नाम लिखना रहेगा हिंदी में, और जन्मतिथि आपको लिखनी पड़ेगी हाई स्कूल के अंक पत्र के अनुसार। उसके बाद में आयु एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस को कितनी हो रही है, कितने वर्ष के हुए हैं, कितने महीने के, कितने दिन के हुए हैं। अगर आप ये नहीं निकाल पा रहे तो गूगल कैलकुलेटर जा कर के आप खोज लीजिएगा। गूगल पर जाएंगे, यहाँ पर सीधा लिख लीजिएगा गूगल एज कैलकुलेटर, इस तरीके से एज यहाँ पर कैलकुलेटर, यहाँ पर इस पर टाइप करेंगे, फर्स्ट वाला आएगा, इसी पर आप क्लिक कर दीजिएगा। आज की डेट सेलेक्ट करिएगा, अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करिएगा, कैलकुलेट कर दीजिएगा, आपके सामने आपकी डेट निकल करके तैयार हो जाएगी। अब यहाँ पर फॉर्म भरने के बाद में आपको अपना जेंडर यहाँ पर लिख लेना है, पुरुष या महिला, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़े, सामान्य किस वर्ग में आते हैं, ये चीज़ आपको एंट्री कर देना है। पत्र व्यवहार का पता आपको यहाँ पर पूरा अपना फिलअप कर देना है शुरू से लेकर के लास्ट तक। मोबाइल नंबर आपका जो चल रहा हो, वैलिड हो अगले एक आध साल के लिए, उसको यहाँ पर भरिए। मोबाइल नंबर पूरा आपको यहाँ पर भरना है। शैक्षिक योग्यता कौन कौन सी है, कब कब पास की है, सब आपको लिखना पड़ेगा। क्रम संख्या डाल देना है, टेंथ का वर्ष लिख देना है, टेंथ क्लास लिख देना है, किस बोर्ड से पास किया है, विषय कौन कौन से थे, कौन सी श्रेणी में पास किया और कितने प्रतिशत आपके आए हैं। ट्वेल्थ आपको लिख देना है, क्रम संख्या दो का ट्वेल्थ यहाँ पर लिख देना है। परीक्षा का उत्तीर्ण वर्ष कब आपने पास किया है, किस बोर्ड से पास किया है, कौन कौन से विषय थे, सारे विषय यहाँ लिख देना है, किस श्रेणी में पास किया और प्रतिशत भी आपको यहाँ पर मेंशन कर देना है।
उच्च अगर आपके पास शिक्षा है इससे ऊपर तो आप यहाँ पर तीन नंबर डालेंगे, ग्रेजुएशन की एंट्री कर देंगे या जो भी आपके पास शिक्षा है उसकी एंट्री कर देंगे। परीक्षा का उत्तीर्ण वर्ष डालेंगे, बोर्ड विषय डालेंगे और श्रेणी परसेंटेज डाल करके इसकी एंट्री आपको कर देना है। कार्य का अनुभव अगर आपके पास है कोई तो उसको यहाँ पर अंकित कर देना है। जैसे यहाँ पर लिख देना चाहे कि चार साल इन डाटा एंट्री ऑपरेटर, इस तरीके से आपको एंट्री कर देना है। कोविड नाइन्टीन से मृत व्यक्ति के परिवासन के रूप में आवेदन किया जा रहा है, हाँ या नहीं के में आपको यहाँ पर क्लिक करना, यहाँ पर लिखना होगा। अगर कोविड नाइन्टीन से कोई व्यक्ति आपके यहाँ मरा है या मृत व्यक्ति के आश्रित हैं तो आप यहाँ पर करेंगे, उसका रिजर्वेशन आपको दिया जाएगा। हालांकि आपके पास डेथ सर्टिफिकेट होना चाहिए और आपके पास ये भी प्रूफ होना चाहिए कि इस व्यक्ति की मृत्यु कोविड नाइन्टीन से हुई है। अब प्रमाणित किया जाता है कि जो भी प्रश्न, जो भी आवेदन पत्र में सारी सूचनाएं भरी गई हैं वो सत्य है। आवेदनकर्ता के हस्ताक्षर यहाँ पर डाल देने हैं और दिनांक आपको लिख देना है। इसके साथ में सारे अपने एजुकेशनल डॉक्यूमेंट आपको लगाने हैं। आपको अपना एक आईडी कार्ड लगाना है, उसके बाद में आपको टेंथ की मार्कशीट लगानी है, ट्वेल्थ की मार्कशीट लगानी है और उसके बाद में आपको अपना, अगर आप क्लेम कर रहे हैं कास्ट सर्टिफिकेट तो आपको यहाँ पर पूरा देना पड़ेगा। सारी जानकारी लगा देना है, जितने भी आपके पास एजुकेशनल मार्कशीट है, एजुकेशनल सर्टिफिकेट है, वो आपको सबको लगा देना है और आपको भेज देना है। कहाँ भेजना है मैं आपको बता देता हूँ। सूचना के प्रकाशन की तिथि के पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपको ग्राम पंचायत या संबंधित विकासखंड कार्यालय में या फिर जिला पंचायत राज अधिकारी के समक्ष ये आपको भर के भेज देना है। अब इसको आप चाहे तो पोस्ट कर सकते हैं या बाई हैंड भी जा करके दे सकते हैं। जिला पंचायत राज अधिकारी कार्यालय अथवा विकास खंड में संकलित आवेदन पत्र प्राप्त करने की अंतिम तिथि से सात दिन के अंदर संबंधित ग्राम पंचायत को उपलब्ध कराए जाएंगे। आवेदन सादे कागज पे होगा, यानी कि ये जो पूरा फॉर्म है ये डाउनलोड कर लेना होगा और उसी में भर करके देना होगा। पंचायत राज अधिकारी कार्यालय, पंचायत राज अधिकारी कार्यालय में सातों दिन आप जा करके दे सकते हैं और संबंधित विकासखंड कार्यालय में दे सकते हैं जो आपके यहाँ पर आता हो, पंचायत कार्यालय में दे सकते हैं, कहीं भी जा करके इसको आप फॉर्म को यहाँ पर दे सकते हैं। फॉर्म फिलअप करने में या फिर इस वैकेंसी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आ रही है तो वीडियो पे comment करके हमें बताइएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।